नागरिकता संशोधन बिल को लेकर देश बर में विरोध प्रदर्शन जारी है सी बीच कॉंग्रस मासचिप प्रियंका गांधी ने ट्वेट किया है देश के विश्विध्यालों में घुस घुस कर विध्यार्तियों को पीटा जा रहा है जिस समय सरकार को आगे बढ़कर लोगों की बात सुननी चाहिए उस वक्त बीजेपी सरकार उतरपोर्व उतरप्रदेश दली में विध्यार्तियों और पत्रकारों पर दमन की जरीय अपनी मौजूद की दर्च करवा रही है जनता की आवाज से डड़ती है इस देश की नौजवानों उनके साहस उनकी हिम्मत को अपनी खोकली ताना शाही से दवाना चाहती है यह भारती यूबा है सुननी जी मोदी जी यह दबेगा नहीं इसकी आवाज आपको आज नहीं तो कल सुननी ही पड़ेगी तो साथ चेताया है बीजेपी मोदी सरकार को इनकी आवाज आज नहीं तो कल सुननी ही पड़ेगी इनकी आवाज को दवाया नहीं ज़ा सकते है कॉंग्रस मासर चेफ प्रियंका गांधी का ये उट्वेट तो लगातार अब प्रतिक्रियाओं का भी दौर जारी है जिस तरह से चात्र उग्र हो रहे उसके पीछे माना जा रहे कि कुछ चुनिंदा राजिक सत्व इस देश की माहूल को खराब करने की कोशिश में जुटे हुए है